हे गाइस, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे progress bar, राइट। ये भी एक ग्राफिकल एलिमेंट है, ठीक है। तो इसको हम देखते हैं किस तरीके से यूज करना है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले एक tutorial, tutorial thirty four dot H T M L बना लेते हैं, राइट। ओके, अब इसके बाद यहाँ पे हम लिखते हैं progress bar, progress bar. Okay, file को सेव करते हैं, ब्राउज़र में चलते हैं, यहाँ पे ओपन कर लेंगे फाइल को। तो यहाँ पे 34 वाली फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओके, तो अब यहाँ पे समझते हैं progress bar क्या होता है। देखिए, प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने मीटर टैग के बारे में सीखा था। तो मीटर टैग क्या करता था कि वो एक ग्राफिकल बार वहाँ पे बना देता था जिसमें हम स्केलर मेजरमेंट कर सकते थे कि वहाँ पे हम एंड पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट जो है वहाँ पे स्पेसिफाई कर देते थे और उसके बीच में हम वहाँ पे वैल्यूज़ को चेंज करते रहते थे, जिससे कि वो स्केलर मेजरमेंट करता था। अब progress bar ही सिमिलर ही है मीटर टैग के, बस थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे है। देखिए, मीटर टैग जो है वो स्केलर मेजरमेंट करता है, लेकिन progress bar जो है एक पर्टिकुलर टास्क का प्रोग्रेस बताता है कि अगर कोई टास्क परफॉर्म हो रहा है, ठीक है, तो उसकी प्रोग्रेस क्या है, ठीक है। जैसे कि हम क्या करें, एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे कि मान लो कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं, ठीक है, कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर रहे हैं, तो वहाँ पे देखते नहीं नीचे कुछ जहाँ पे डाउनलोडिंग चल रही होती है वहाँ पे progress bar चल रहा होता है कि ये प्रोग्रेस थर्टी परसेंट हो गया, फोर्टी परसेंट हो गया, राइट। इस तरीके से अगर हमें कुछ बनाना है किसी टास्क का, तो वहाँ पे हम progress bar यूज करते हैं। अब कैसे यूज करना है वो देखते हैं। तो यहाँ पे हम टैग ले लेते हैं प्रोग्रेस, राइट, प्रोग्रेस का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, ठीक है। और अभी फाइल को सेव करते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो गाइस, यहाँ पे ये देखो इस तरीके से हमारा ये progress bar चल रहा है, देख रहे हो। तो यहाँ पे अभी ये डिफॉल्ट progress bar है, यहाँ पे कोई भी वैल्यू हमने नहीं असाइन की है, ठीक है, लेकिन ये इस तरीके से काम करता है progress bar, राइट। अब देखिए, अब मान लो यहाँ पे हम कुछ वैल्यू असाइन करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम दे देंगे मैक्सिमम वैल्यू। मैक्सिमम मान लो जो 100%, जो भी टास्क होता है वो 100% ही तो होता है, ठीक है। तो मैंने 100% इसको दे दिया। अब जब 100% दे देंगे तब भी देखिए कोई डिफरेंस नहीं आएगा। अब क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आता है एक एट्रीब्यूट वैल्यू, ठीक है, वैल्यू दे देंगे। अब वैल्यू में यहाँ पे हम चेंज करेंगे, जैसे कि मान लीजिए 50% देना चाहते हैं, ठीक है, तो 50% हम कर देंगे और इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो 50% यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देख रहे हो ये जैसे मीटर टैग था वैसे ही बिल्कुल काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन इसका काम होता है एक पर्टिकुलर टास्क को मेजर करना, ठीक है, कि मान लीजिए कोई डाउनलोडिंग या कुछ अपलोड, वीडियो अपलोड कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके नीचे हम एक progress bar लगा देंगे कि क्या होगा कि यहाँ पे हम इतना कि इतना वीडियो अपलोड हो गया है, ठीक है, इतना 50% अपलोड हुआ है, सिक्स सेवेंटी परसेंट अपलोड हुआ है, राइट, इस तरीके से, राइट। तो वहाँ पे आता है progress bar. अब इसमें हम जैसे स्पेसिफाई कर सकते हैं 50%, ठीक, इस तरीके से, लेकिन ये शो नहीं होगा, ठीक है, बट इसको ऐसे ही हम यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, एज अ टेक्स्ट, ठीक है। तो ये होता है progress bar. तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि डिफरेंस क्या होता है मीटर टैग में और प्रोग्रेस में, ठीक है। तो यहाँ पे दो ये मेजर एट्रीब्यूट्स होते हैं जो कि हम यूज कर सकते हैं। मैक्सिमम वैल्यू असाइन कर देते हैं और यहाँ पे वैल्यू एट्रीब्यूट देते हैं। यहाँ पे कोई भी वैल्यू चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे जीरो अगर कर देते हैं तो ये देखिए यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे नहीं होगा कि मतलब अभी कोई भी प्रोग्रेस स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है। और अगर यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये पूरा हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो ये हुआ है progress bar. So I hope guys video आपको पसंद आया होगा। Thank you so much for watching the video. See you in the next video. Take care.